आप देखरें विशेश आपके साथ मैं हूँ मिनाक्षी कंटवाल बॉलिवोड के सिंगहम और विवादो के खान कमाल आर खान के बीच जंग छिड़ गई है K RK ने ट्विटर पर अजी देवगन के आने वाली फिल्म शिवाई के बारे में भला बुरा रिखा ये आवाज एक स्टिंग ऑपरेशन के तहद रिकॉर्ड की गई है और इस स्टिंग ऑपरेशन से बॉलिविट के विवादिद एक्टर कमाल राशिद खान यानि के आर के बुरी तरह फस गए इस आवडियो टेप में के आर के फिल्म को हिट और फ्लॉप करने के खेल का खुलासा कर रहे है है मैं आपको अर्ड है यँ दिया है कि उसका फेवर मुझे चरना ही पड़ेगा बाएची जो आदमें ब्लॉप क कड़ेगा है नहीं को फेवर करना पड़ेगा है दो सब्सक्राइब करने किसका सब्सक्राइब आपको कर देगे हम तो अरे हम आपका तो हम बिना बिना फेक किये अपोर्ड कर दे लेकिन आपका ही रो तो मतलब उसका क्या नाम है मैं इसके बंड़े पर शायद SMS भेजाता उसका रिपलाई तक नहीं करता भाई आपका ही तो बिचारे को अरे आपको पता है यह नौन शोचल आदमी है किया आरके के स्टिंग से जो खुलासा हुआ है उससे पूरी तरह बॉलिवड के सिंग्ण के निशाने पर आ गए है करण जो हर आजए देवगन ने जो प्रेस रिलीज जारी कि अजय ने कहा है मैं 25 सालों से हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का हिस्सा रहा हूँ और मेरे पिता इस इंडस्ट्री के जाने माने इस्टन डिरेक्टर है इसलिए इंडस्ट्री से मेरा जजजबाती लगाव है ऐसे में कमाल जैसा कोई एक आदमी उटकर फिल्म को बुरा कहता है ताकि वो हमसे पैसे एंडस्ट्री में कुछ अजीब सी धाक जमाली है ताकि वो पैसे वसूल कर सके फिल्म को बुरा भला कहकर या उसके खिलाफ बुरी अफ़माहें फैला कर अब सवाल उटता है कि क्या सचमुच करन जोहर ने क्यार के साथ मिलकर शिवाई के खिलाफ साज़िश रची बॉल्यूड में गौसिप का बाजार गर्म है और लोग सवाल का जवाब चाहते हैं आज तक भी उरो झाल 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 झाल